हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं लिक्विड epoxy coating के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कि लिक्विड epoxy coating होती क्या है, किस तरीके से हम इसको एनालाइज करते हैं, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस रेड बटन को आप प्रेस कीजिए और उस बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि जैसे ही हम वीडियो आपको डालें तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँचे। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, लिक्विड epoxy coating को समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि epoxy coating होती क्या है। तो epoxy coating में हमने एक वीडियो बना रखा है, आप उसको जाकर चेकआउट जरूर कीजिए, ठीक है। फिर भी हम आपको यहाँ पर एक चीज़ बता देते हैं सिंपल वे में, ताकि आपको पूरा वीडियो आज का समझ में आए। epoxy coating ये होती है कि आपको एक epoxy का पाउडर या रेजिन जिसको मिलाते हैं पॉलीमर्स टाइप में, हार्डनर के साथ मिक्स करके आप उसमें एक epoxy coating बनाते हैं, मतलब epoxy तैयार करते हैं। जब आप उसको फ्लोर पर अप्लाई कर देते हैं तो वो epoxy coating के नाम से जानी जाती है, ठीक है ना। अब बात आती है यहाँ पर कि ये लिक्विड epoxy coating होती क्या है। तो देखिए, it is a coating system compose by two substances. It means आपको यहाँ पर दो मटेरियल मिलाना है, epoxy resin मिलाना है और एक हार्डनर मिलाना है, ठीक है ना। हार्डनर इसलिए कि ताकि वो सेट हो जाए, ठीक है ना। ये थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में होता है, आसानी से आपके फ्लोर पर इसको अप्लाई कर सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती है। जिस तरीके से epoxy Flooring में होती है, वहाँ पर आपको थोड़ा सा सावधानी लेनी पड़ती है ताकि आपको जो फ्लोर पर epoxy coating करने वाले हैं वो आसानी से हो और साथ ही साथ सेफ्टी के साथ हो। नेक्स्ट आता है it is applied on floor and gives unique finish. ये जो होता है आपका एक यूनिक फिनिश प्रोवाइड करता है आप जब फ्लोर पर इसको प्रोवाइड करते हैं, और ये लिक्विड फॉर्म में होता है तो ये आसानी से भी आपके फ्लोर पर अप्लाई हो जाता है, ठीक है। अब यदि हम बात करते हैं इसके बेनिफिट्स की, तो बेनिफिट्स में फर्स्ट आता है act as a filler and coating. मतलब जब आप इसको आपके फ्लोर पर, कंक्रीट के फ्लोर पर, वेयर हाउस में या मेडिकल स्टोर्स में या फिर मेडिकल्स में, जैसे आप बोल सकते हैं कि हॉस्पिटल्स वगैरह में या किसी लेबोरेटरी में आप इसको अप्लाई करते हैं, तो ये कोटिंग के साथ साथ फिलर का भी काम करता है। It means जिस फ्लोर पर आप इसको डाल रहे हैं या इसकी कोटिंग कर रहे हैं तो उसमें जो वाइट्स होंगे उसको भी ये फिल कर देगा। क्यों? क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है easily applied on uneven surface. जैसे कि हमने बताया कि ये लिक्विड फॉर्म में होता है तो आप इसको किसी भी सरफेस पर, मतलब इसमें आपको किसी इवन सरफेस की जरूरत नहीं रहेगी, प्लेन सरफेस है, जैसे epoxy Flooring में आपको ज़रूरत पड़ती है, इसमें ऐसा कोई भी कंडीशन प्रोवाइड नहीं होगी, इसको आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं किसी भी सरफेस पर। नेक्स्ट आता है resistance to acid, rust, chemicals, heat and corrosion. आपको लिक्विड epoxy coating इन सब चीज़ों के से बचाता है, एसिड से बचा सकता है, रस्टिंग से बचा सकता है, केमिकल को आसानी से वो ले लेता है, हीट को करोजन से बचाता है आपको। It mean जहाँ जहाँ आप इसको अप्लाई कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको ये बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है। सबसे बड़ा बेनिफिट इसका ये है epoxy coating करने का कि ये वाटर प्रूफ होता है।
ठीक है ना। इसलिए हम इसे अलग अलग जगह पर यूज़ करते हैं और ये कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है। जिस तरीके से epoxy Flooring हम करते हैं वो थोड़ा सा कॉस्टली होता है, बट ये कॉस्ट इफेक्टिव होता है, ठीक है। अब यदि हम बात करें कि इसके एप्लीकेशंस की, तो इसके एप्लीकेशंस के बारे में हम देखते हैं। देखिए स्टूडेंट, एप्लीकेशन में हमें सबसे पहले देखना है कि इसका एप्लीकेशन वेयर हाउसेस में कर सकते हैं। अब वेयर हाउस में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है कि आपको इम्पैक्ट लोडिंग प्रोवाइड नहीं करना है, ठीक है ना। वेयर हाउसेस में लगा सकते हैं, वहाँ पर माइकिंग करने के लिए, साइन बोर्ड्स के लिए, जैसे कि आप किसी मॉल वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पार्किंग जो होती है वहाँ पर भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपने देखा होगा कि एक पीली पट्टी रहती है, कहीं कहीं लाल रहती है, तो वो epoxy की ही रहती है, ठीक है ना, यदि आपने एक्चुअल प्रोवाइड में देखा हो तो। फिर होता है ऑटोमोटिव ऑटोमोटिव फैसिलिटीज़ में प्रोवाइड कर सकते हैं इसको, लेबोरेटरी में जैसा कि हमने आपको बताया, मेडिकल सेटिंग में प्रोवाइड्स कर सकते हैं, पाइपलाइन में सबसे ज़्यादा यूज होता है, और स्टील को आपकी कोरोजन से बचाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब बात यह आती है स्टूडेंट की जो epoxy Flooring है या फिर epoxy कोटिंग है लिक्विड वाली, उसको हम किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, इसको अप्लाई करने की अलग अलग प्रोसेस होती है। इसको आप जो कॉन्ट्रैक्टर है या आपके जहाँ पर भी फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है epoxy के बारे में, एक स्किल्ड लेबर को बुला के आप इसको आसानी से करा सकते हैं। आप खुद घर पे मत कीजिए, साथ ही साथ किसी एक अनस्पेसिफाइड कॉन्ट्रैक्टर से भी मत करवाइए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा रिस्क रहता है, लेकिन इसको आप स्मूथ फिनिश प्रोवाइड कर सकते हैं इसको देने से। इसके में अलग अलग टाइप्स आते हैं, कलर्स प्रोवाइड होते हैं, थ्री डी प्रिंटिंग भी कर सकते हैं आप, तो ऐसे डिफरेंट टाइप के आपको इसमें मटेरियल भी प्रोवाइड होते हैं। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो समझ में आया है। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को हिट कीजिए और सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंचे। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for the watching.